This is Shivam Info Media and Open Broadcasting Services, a venture of Shivam Group, and you're watching Local TV, the news of your Dostep. अंदेवेली पहुचे कलेक्टर और विधायक, नव युवा दुर्गा मंडली में पुषपार्चना, जगड़े के बाद पीचरों को किया टाइट, बतकमा आंदोलन. तो आईए दर्शकों जानते हैं समाचारों को विस्तार से. आज जिला कलेक्टर श्री राहूल राजी सिर्पुर विधायक कोनेरू कोनपा के साथ अंदेवेली के पेदावागू ब्रिज पर पहुचे. उन्होंने पुल का फिर से राज़ा लेते हुए कहा कि एक बार टेंडर जारी किया गया था लेकिन किसी ने अपलाई नहीं किया. अब फिर से रिवैलियोशन किया जाएगा जिसके बाद फिर से टेंडर जल ही बुला ली जाएगी. आज बड़े भजार के नव युवा दुर्गा मंडली में पुष्प अर्चना का कारेक्रम रखा गया था. 25 साल पहले शुरू हुए इस दुर्गा पूजा में आज भी लोग भारी संख्या में जमा हो रहे हैं. इस आउसर पर कल शाम को यहाँ विशेश पुष्प अर्चना का कारेक्रम आयोजित किया गया था. दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए और अगर आपको हमारे वीडियोज पसंद आ रहे हैं तो लाइक, शेर और कमेंट करना न भूले. तो आएए दोस्तों जानते हैं आगे के समाचार. आंदोलनों के आधार पर लड़ जगड़कर आंध्रप्रदेश से अलग होने वाले तेलंगाना के व्यक्ति के अंदर आंदोलन की एक से बढ़कर एक कलाकारी है. कौटाला में भी आंदलन हुआ, लेकिन आएए जानते हैं क्यों हुआ. सरकारी आदेश याने GO317 जिसने की पूरे तेलंगाना में सरकारी अधिकारियों के ट्रांस्वर व्यवस्ता को पूरी तरह बदल दिया. इसको लेकर अधिकतर सरकारी नौकरी करने वाले परिशान हैं क्योंकि उन्हें बिना कुछ बताए उन्हें मर्जी में आई जगह पर ट्रांस्वर कर दिया जाता है. यहां तक कि उनका प्रमोशन और डिमोशन भी नहीं सोचा जाता. इसलिए सरकारी आदेश के विरोध में ये आंदोलन हुआ. आंदोलन भी अनोखा. कौटाला बस टैंड पर खुले आम बतकम्मा आंदोलन पर उत्रे सभी सरकारी नौकर बतकम्मा खेलने लग गए. सबके हाथ में बैनर और प्ले कार्ट था. आंदोलनों के आधार पर लड़ जगड़कर आंदोप्रदेश से अलग होने वाले तेलंगाना के व्यक्ति के अंदर आंदोलन की एक से बढ़कर एक कलाकारी है. कौटाला में भी आंदोलन हुआ. लेकिन आईए जानते हैं क्यों हुआ. सरकारी आदेश याने जी ओ 317 जिसने की पूरे तेलंगाना में सरकारी अधिकारियों के ट्रांसवर ववस्ता को पूरी तरह बदल दिया. इसको लेकर अधिकतर सरकारी नौकरी करने वाले परिशान हैं क्योंकि उन्हें बिना कुछ बताए उन्हें मर्जी में आई जगह पर ट्रांसवर कर दिया जाता है. यहां तक कि उनका प्रमोशन और डिमोशन भी नहीं सोचा जाता. इसलिए सरकारी आदेश के विरोध में ये आंदोलन हुआ. आंदोलन भी अनोखा. कौटाला बस स्टैंड पर खुले आम बतकमा आंदोलन पर उत्रे सभी सरकारी नौकर बतकमा खेलने लग गए. सबके हाथ में बैनर और प्ले कार्ट था. तो दर्शकों आज शाम के यानि 30 सेप्टमबर के शाम के मुख्यों समाचारों में बस इतना ही. मिलते हैं कल सुभा कुछ और खास समाचारों के साथ. तब तक के लिए आप बने रहें आपके अपने पसंदिदा चैनल लोकल टीवी के साथ. मैं कीर्ती लेती हूँ आप सब से विदा अपना ध्यान रखिएगा. नमस्कार.